साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल success junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए mp abkari exam 2023 की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण प्रैक्टिस सेट नंबर दो, यानी कि इससे पहले हम ऑलरेडी एक प्रैक्टिस सेट अपलोड कर चुके हैं। अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के देखेंगे तो वो प्रैक्टिस सेट भी आपको देखने को मिल जाएगा। पटवारी और आबकारी दोनों का free of cost practice series हमने यहाँ पर चालू की है। सारे बिल्कुल लेटेस्ट प्रश्न होंगे। जैसा कि आपको बताया अभी हाल ही में mp police का आपका एग्जाम हुआ था और mp police के एग्जाम में अगर कुछ कठिन आया था तो सबसे ज़्यादा कठिन आपको साइंस ही देखने को मिला था। जब गहन अध्ययन किया गया तो पता चला कि जो साइंस के प्रश्न है वो NCERT की किताबों से उठाए गए हैं। ठीक है, तो अभी mp police की जितनी भी आंसर की थी वो सारी आंसर की हमारे पास में मौजूद हैं। तो जितने भी आपके साइंस के कठिन प्रश्न हैं उन सभी प्रश्नों को हम यहाँ पर कवर कराने का प्रयास करेंगे, क्योंकि आबकारी का एग्जाम भी अच्छे लेवल का आने वाला है तो सबसे कठिन आपको इसमें भी साइंस ही देखने को मिलेगा। ठीक है, तो सारे साइंस के महत्वपूर्ण प्रश्नों को हम कवर करेंगे। जो भी लेटेस्ट आपका एग्जाम एमपी में हुआ है, जैसे कि सबसे लेटेस्ट आपका सब ग्रुप वन का एग्जाम हुआ है नवंबर में, तो वहाँ पर भी साइंस के कौन से प्रश्न आए हैं उन सभी लेटेस्ट प्रश्नों को हम यहाँ पर कवर करने का प्रयास करेंगे। ठीक है, चलिए बिना समय गंवाए हुए शुरुआत करते हैं। video को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक एक प्रश्नों के बारे में डिटेल में जानकारी देते हुए आगे बढ़ेंगे। आइए देखते हैं आज के प्रैक्टिस सेट का पहला प्रश्न। तो देखिए पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से ऊर्जा का एक गैर नवीकरणीय स्रोत इनमें से कौन सा है? mp police 2022 में यह प्रश्न पूछा गया था। चलिए ऑप्शन देख लेते हैं, सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, जीवाश्म ईंधन या फिर जल विद्युत। अब सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि सर ये गैर नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत होता क्या है। देखिए नवीकरणीय का अर्थ है कि जिसको हम दोबारा बना सकते हैं, यानी एक बार अगर वो खत्म हो गया तो हम उसको दोबारा भी फिर से बना सकते हैं, तो इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं नवीकरणीय। लेकिन जो गैर नवीकरणीय का मतलब है कि एक बार अगर वो खत्म हो गया तो भाई आप उसको दोबारा नहीं बना सकते हैं। ठीक है, तो ऐसे ऊर्जा को स्रोतों को हम क्या कहते हैं, गैर नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत कहते हैं। तो बताइए इन चारों में से आपको कौन सा ऐसा लगता है कि जो एक बार खत्म हो जाएगा तो दोबारा हम प्राप्त नहीं कर पाएंगे? क्या सौर ऊर्जा कभी खत्म होगी? नहीं, सौर ऊर्जा कभी खत्म नहीं होगी। क्या पवन ऊर्जा कभी खत्म होगी? नहीं, पवन ऊर्जा भी कभी खत्म नहीं होने वाली है। क्या जल से बनने वाली विद्युत कभी खत्म होगी? तो जल विद्युत भी खत्म नहीं होगी। यानी कि खत्म कौन सी चीज होगी? तो इसका सही आंसर है सी, यानी कि जीवाश्म ईंधन जो है आपका वो समाप्त हो जाएगा एक समय के बाद में। जैसे कि पेट्रोल हो गया, डीजल हो गया, ये जीवाश्म ईंधन की जो है उदाहरण है। तो ये सब एक समय के बाद में समाप्त हो जाएंगे। जैसे ही पृथ्वी के नीचे से पेट्रोल डीजल खत्म होगा तो आपको भी पेट्रोल डीजल मिलना बंद हो जाएगा। यानी कि ये एक गैर नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत है जीवाश्म ईंधन। ठीक है, देखिए तो देखिए गैर नवीकरणीय ऊर्जा से अर्थ है जिसे दोबारा प्राप्त न किया जा सके, और जीवाश्म ईंधन जो है वो गैर नवीकरणीय ऊर्जा का एक उदाहरण है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न की ओर। देखिए अगला प्रश्न है, इनमें से कौन से विटामिन का नाम थायमीन है? ये भी आपका mp police 2022 में पूछा गया है। विटामिन बी वन का नाम थायमीन है या फिर vitamin B two, vitamin B six या विटामिन बी ट्वेल्व। बताइए इनमें से किसका नाम थायमीन है। चलिए आंसर देख लेते हैं, फिर आपको सारे जितने भी आपके ऑप्शन दिए गए हैं उन सभी ऑप्शन के नाम नाम हम आपको बताने वाले हैं। देखिए प्रश्न का सही आंसर है ए, यानी कि विटामिन बी वन का नाम होता है थायमीन। ठीक है सर, बाकी के ऑप्शन दिए गए हैं इनको भी बता दीजिए। तो चलिए इनको भी आपको बता देते हैं। देखिए तो विटामिन बी टू की अगर बात करते हैं तो यह है राइबोफ्लोविन। विटामिन बी सिक्स की बात करते हैं तो विटामिन बी सिक्स को पायरिडॉक्सिन कहते हैं। विटामिन बी ट्वेल्व को साइनोकोबालामिन कहते हैं। देखिए ये आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि अभी हाल ही में जो आपका एनटीपीसी का मेंस एग्जाम हुआ है उसमें यह पूछा गया था कि कौन से विटामिन में धातु पाई जाती है, तो आपका विटामिन बी ट्वेल्व हो जाएगा जिसमें धातु पाई जाती है। कौन सी धातु सर? तो कोबाल्ट धातु पाई जाती है। कोबाल्ट नामक जो धातु है वो विटामिन बी ट्वेल्व में पाई जाती है। इसके नाम में भी आप देखेंगे साइनोकोबालामिन लिखा हुआ है, ठीक है। तो विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट धातु पाई जाती है, इसलिए विटामिन बी ट्वेल्व को हम मतलब कि ये प्रश्न ऐसे का ऐसा बिल्कुल ही आपके एनटीपीसी रेलवे के मेंस एग्जाम में पूछा गया था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आ रही होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। देखिए तो अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी राशि रिएक्टर पैमाने पर मापी जाती है? ठीक है, ये आपका आरआरबी ग्रुप डी 2022 का एग्जाम है। ग्रुप डी के एग्जाम में साइंस के अच्छे प्रश्न देखने को मिलते हैं क्योंकि वहाँ पर 25 नंबर का साइंस अलग से होता है, तो अच्छे प्रश्न आपको ग्रुप डी के एग्जाम में देखने को मिलते हैं। तो ग्रुप डी के अगर आपके पास में आंसर की हो या फिर आपके पास में प्रैक्टिस सेट हो तो जरूर लगा लीजिएगा, क्योंकि साइंस के सारे के सारे प्रश्न जो है आपके वो ग्रुप डी के आपको देखने को मिलने वाले हैं आबकारी एग्जाम में, ठीक है ना। देखिए तो कौन सी राशि रिएक्टर पैमाने पर मापी जाती है? हिमनद की चाल, जनसंख्या वृद्धि, भूकंप की तीव्रता या फिर पृथ्वी के अंदर का तापमान। चलिए आंसर देखें। प्रश्न का सही आंसर है सी, यानी कि जो भूकंप की तीव्रता होती है वो आप रिएक्टर पैमाने पर मापते हैं, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है सीस्मोग्राफ और रिएक्टर पैमाने में, तो देख लीजिए भूकंप की तीव्रता को रिएक्टर पैमाने पर मापा जाता है, ठीक है। कहाँ पर? रिएक्टर पैमाने पर मापा जाता है भूकंप की तीव्रता को, तथा इसे सीस्मोग्राफ नामक यंत्र से मापा जाता है। अब कंफ्यूज नहीं होना है आपको, जो सीस्मोग्राफ है वो यंत्र का नाम है और इसके ऊपर एक पैमाना लगा होता है, जो पटरी लगी होती है, इसे हम रिएक्टर पैमाना कहते हैं, ठीक है। इस पर नापा जाता है और ये यंत्र है, ठीक है, याद रखिएगा, कभी भी कंफ्यूज नहीं होना है। सीस्मोग्राफ यंत्र है और जो रिएक्टर स्केल है वो पैमाना है, ठीक है। और देखिए एक प्रश्न और यहाँ पर बना था आपके एनटीपीसी मेंस में ही, ये भूकंपी तरंगों का ग्राफीय निरूपण करता है कौन? सीस्मोग्राफ। प्रश्न पूछा गया था कि भूकंपी तरंगों का ग्राफीय निरूपण इनमें से कौन सा यंत्र करता है, तो याद रखिएगा सीस्मोग्राफ जो है वो भूकंपी तरंगों का ग्राफीय निरूपण करता है, ग्राफ जैसा बनाता है, ऐसे करके आप देखेंगे, ऐसे ऐसे करके ऐसे ऐसे करके बनता रहता है। क्या करता है? भूकंपी तरंगों का ग्राफीय निरूपण करता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किससे कुपोषण होता है? कुपोषण इनमें से किससे होता है? ये तो बहुत सारा, बहुत सारे बच्चों ने इस प्रश्न को गलत करके आए थे, बहुत सारे बच्चे दो तीन बार ये एग्जाम में पूछा गया है। अभी हाल ही में जो आपका एमपी में सब ग्रुप वन का एग्जाम नवंबर 2022 में हुआ है सबसे लेटेस्ट, उसमें भी यह प्रश्न पूछा गया था और रेलवे में भी कई बार यह प्रश्न पूछा गया है कि किसकी वजह से कुपोषण होता है, क्योंकि ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग प्रश्न है। देखिए अतिपोषण से, अल्पपोषण से, असंतुलित पोषण से या फिर सभी से, बताइए। अब इसमें क्या है, कुपोषण का लोगों ने समझा कि पोषण की कमी की वजह से होता हुआ, तो लोगों ने क्या कर दिया, अल्पपोषण यानी कि बी आंसर लगा दिया, लेकिन इसका आंसर बी नहीं होगा, इसका आंसर होगा डी, यानी कि सभी से। कोई भी चीज़ आपको अधिक मात्रा में मिल जाएगी तब भी आपको कुपोषण हो जाएगा, यानी कि अगर आपको बहुत ज़्यादा चीज़ मिल रही तब भी आपको कुपोषण हो जाएगा, अगर आपको कोई भी चीज़ बहुत कम मिल रही तब भी आपको कुपोषण हो जाएगा, और कोई भी चीज़ असंतुलित मात्रा में यानी कम ज़्यादा कम ज़्यादा मिल रही तब भी आपको कुपोषण हो जाएगा। इन तीनों की वजह से कुपोषण होता है, यानी कि शरीर को एक निश्चित मात्रा में सारी चीज़ें चाहिए होती हैं तभी आपका जो शरीर बिल्कुल स्वस्थ रहेगा। देखिए तो शरीर को स्वस्थ रखने के लिए सभी तत्वों की एक संतुलित मात्रा में आवश्यकता होती है। संतुलित मात्रा में ना मिलने पर शरीर कुपोषित हो जाता है, ठीक है ना। बिल्कुल फिक्स, मतलब जैसे कि 10 ग्राम हमें प्रोटीन चाहिए, 20 ग्राम हमें विटामिन चाहिए, तो बिल्कुल एक निश्चित मात्रा में ही चाहिए। कम ज़्यादा होने पर भी आपका जो है शरीर कुपोषित हो जाएगा, कम मिलेगा तो कुपोषित हो जाएगा और बहुत ज़्यादा मिल जाएगा तब भी कुपोषित हो जाएगा। इसलिए इस प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा, डी, इन सभी की वजह से कुपोषण होता है। वीडियो पसंद आ रही तो मेरे भाई एक बार फिर आपसे कहेंगे अपने दोस्तों के पास शेयर कर दिए करो, वो टेलीग्राम ग्रुप में, व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दिया कीजिए। क्या कि अच्छे व्यूज़ आएंगे तो हमको थोड़ा सा सपोर्ट मिलता है और हमको भी मोटिवेशन मिलता है नई नई वीडियो आपके लिए लेकर के आने का। जब कम व्यूज़ आते हैं आप लोग इसमें मतलब कि एक तरह से इंटरेस्ट नहीं दिखाते हैं तो हमारे मन करता है क्यों साढ़े तीन चार घंटा अपना बर्बाद कर रहे हैं वीडियो बनाने में, ठीक है ना। तो वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए और प्यारा सा कमेंट करके बता दीजिए ये वीडियो आपको कैसी लग रही है, क्या हम इस सीरीज को ऐसे ही कंटिन्यू रखें या फिर इसको बंद कर दें, ठीक है ना। चलिए देखिए, पटवारी की भी प्रैक्टिस सेट चल रहे हैं जिसमें आपको हम कंप्यूटर के साथ साथ में मैनेजमेंट को भी कवर करा रहे हैं। जो जनरल मैनेजमेंट है उसका भी हम बिल्कुल सारे practice set free of cost आपको उपलब्ध करा रहे हैं। प्रैक्टिस जो है आपका प्लेलिस्ट अलग से बना दी गई है। देखिए अगला प्रश्न देखिए, केरल में समुद्री तट की रेत में भरपूर मात्रा में क्या पाया जाता है? mp police 2022 के एग्जाम में पूछा गया है। देखिए कैल्शियम पाया जाता है, रेडियम, थोरियम या फिर मैंगनीज, क्या पाया जाता है केरल के समुद्री तट में जो रेत होती है? आइए आंसर देखते हैं। प्रश्न का सही आंसर है सी, यानी कि जो केरल की समुद्री तट की जो रेत होती है उसमें थोरियम पाया जाता है। अब ये सर थोरियम होता क्या है, तो देखिए, तो केरल में पाए जाने वाले समुद्र तट पर, एक मिनट, केरल में पाए जाने वाले समुद्र तट के किनारे जो रेत होती है उसमें थोरियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जिसका उपयोग परमाणु भट्टी में किया जाता है बिजली बनाने के लिए। देखिए ज़्यादातर जो आपका बिजली बनाने के लिए या फिर परमाणु का जो परमाणु बम वगैरह बनाते हैं तो उसके लिए बहुत सारे पर, मतलब तत्वों की आवश्यकता होती है, लेकिन वो सारे तत्व जो है अपने यहाँ मौजूद नहीं है। यूरेनियम वगैरह नहीं मिलते हैं अपने यहाँ। यूरेनियम अपन को कनाडा से लेना पड़ता है, अलग अलग राज्यों मतलब अलग अलग देशों से लेना पड़ता है, तो भारी अपन को मतलब महंगा पड़ता है। लेकिन जो थोरियम होता है उसमें भले ही परमाणु की कम मात्रा पाई जाती है, लेकिन अपने पास पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध है। कहाँ पर? तो केरल की जो रेत है ना, वहाँ पर जो रेत है वहाँ पर थोरियम पाया जाता है समुद्र के किनारे, ठीक है ना। और एक प्रश्न यहाँ पर आपका एनटीपीसी मेंस में पूछा गया था कि केरल की रेत को क्या कहते हैं, तो याद रखिएगा केरल की रेत को मोनाजाइट रेत कहा जाता है। ये प्रश्न बन सकता है आपके एग्जाम में, आबकारी में। मोनाजाइट रेत कहते हैं केरल की रेत को, जिसमें थोरियम पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। आगे बढ़ते हैं, आपको ये भी बताना है क्या ये हमारी जो स्पीड है पढ़ाने की, देखिए हम ज़्यादा समय आपका नहीं लेना चाहते हैं, ठीक है ना। तो 12 से 15 मिनट में ये वीडियो समाप्त हो जाएगी और लगभग संपूर्ण जानकारी आपको एक एक प्रश्न के बारे में हो जाएगी। अगर स्पीड आपकी आपको तेज़ लग रही है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिएगा, तो कल से हम धीरे धीरे पढ़ाएंगे, ठीक है ना। देखिए भौतिकी की किस शाखा में अति सूक्ष्म कणों की चाल का अध्ययन किया जाता है? mp police 2022 फिजिक्स का यह प्रश्न है। देखिए फील्ड थ्योरी में, पार्टिकल फिजिक्स में, क्वांटम मैकेनिक्स में या फिर परमाणु भौतिकी में। आइए आंसर देखते हैं। प्रश्न का सही आंसर है सी, यानी कि क्वांटम मैकेनिक्स के अंदर जो है आपका अति सूक्ष्म कणों की चाल का अध्ययन किया जाता है। तो देखिए किसी भी वस्तु की अति सूक्ष्म कणों के बारे में अध्ययन करने को क्वांटम मैकेनिक्स कहते हैं। अब देखिए क्वांटम का मतलब ही होता है अति सूक्ष्म, यानी कि जो बिल्कुल छोटे छोटे कण होते हैं उनका अध्ययन क्वांटम मैकेनिक्स के अंतर्गत करते हैं, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, इलेक्ट्रिक आवेश के प्रवाह की दर को किसमें मापते हैं या फिर इलेक्ट्रिक आवेश के प्रवाह की दर का मात्रक क्या है? एमपी सब ग्रुप वन नवंबर 2022 के एग्जाम में पूछा गया। वोल्ट में मापते हैं, मो में मापते हैं, एम्पियर में या फिर ओम में। चलिए आंसर देखते हैं। प्रश्न का सही आंसर है सी, यानी कि एम्पियर में मापा जाता है। इलेक्ट्रिक आवेश के प्रवाह की दर को हम एम्पियर में मापते हैं। देखिए तो इलेक्ट्रिक आवेश के प्रवाह की दर को एम्पियर में मापा जाता है, जबकि जो प्रतिरोध होता है तो प्रतिरोध को हम ओम से मापते हैं। और ये ओम वाला प्रश्न तो mp police के लगभग जितने भी शिफ्ट हुए हैं उन हर एक शिफ्ट में ओम से संबंधित प्रश्न तो जरूर है। प्रतिरोध से संबंधित प्रश्न तो आपको जरूर भी ही जरूर देखने को मिला है, भी बराबर I R वाला, ठीक है ना, भी बराबर I R वाला। इसमें कभी आई को नीचे कर दिया, भी का मान दे दिया, आर का मान दे दिया, भी निकालिए, भी आई का मान दे दिया, आर निकालिए, ऐसे ही मतलब कि एक तरह से आपको सवाल बना करके आपके mp police के एग्जाम में दिया गया था, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए तो दूरसंचार के लिए प्रयुक्त की जाने वाली तरंगें कौन सी होती हैं? ये भी mp police 2022 का है। दृश्य प्रकाश होता है, इंफ्रारेड होता है, अल्ट्रावायलेट या फिर माइक्रोवेव। कौन सी तरंगें यूज की जाती हैं दूरसंचार यानी टेलीफोन वगैरह में, ठीक है ना, मोबाइल वगैरह में। देखिए प्रश्न का सही आंसर है डी, यानी कि माइक्रोवेव जो तरंगें होती हैं वो दूरसंचार में यूज की जाती हैं। तो देखिए दूरसंचार के लिए उपयोग में लाई जाने वाली तरंगें माइक्रोवेव तरंगें होती हैं। अगर हम बात अल्ट्रावायलेट की करें तो अल्ट्रावायलेट तरंगों को पराबैंगनी तरंगें कहा जाता है और ये जो मनुष्य में स्किन कैंसर होता है वो इसी अल्ट्रावायलेट तरंगों की वजह से ही होता है। और जो जो आपके वायुमंडल के ऊपर ओजोन परत है जिसका सूत्र ओ थ्री होता है, कई बार ओजोन ओजोन का सूत्र पूछा गया है, ओजोन का सूत्र ओ थ्री होता है और ये ओजोन परत पराबैंगनी किरणों को पृथ्वी तक आने से रोकती है। लेकिन ग्लोबल वार्मिंग बढ़ने की वजह से ओजोन परत में छेद हो गया है, जिसकी वजह से पराबैंगनी किरणें नीचे आ रही हैं और आप देखते भी होंगे कि बहुत सारे लोगों को स्किन कैंसर की प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है ना। तो स्किन कैंसर का रीजन क्या है, तो वो भी आपको याद रखना है कि जो पराबैंगनी किरणें होती हैं वो स्किन कैंसर का कारण बनती हैं। तो एक ही प्रश्न में तीन से चार प्रश्न हम आपका कवर करवा दे रहे हैं, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। देखिए अगला प्रश्न, पौधों द्वारा परागण क्या कहलाता है? आपको पता है कि ये आपका जो पौधे वौधे वाले प्रश्न है, एनिलिडा और ऑर्थोपोडा, ये सारे प्रश्न भी आए थे, लोग बहुत घबरा गए थे कि ये कैसे प्रश्न आ रहे हैं, ठीक है ना। ये आपके mp police 2022 का ही प्रश्न है। देखिए पौधों द्वारा परागण क्या कहलाता है? जुफिली कहलाता है, एंटमोफिली कहलाता है, चेरिटोफिली कहलाता है या फिर मेलोकोफिली कहलाता है। आइए आंसर देखें। प्रश्न का सही आंसर है डी, यानी कि जो पौधों द्वारा परागण होता है उसे हम मेलेकोफिली कहते हैं। याद रखिएगा, सीधे सीधे फैक्ट वाला प्रश्न है। देखिए तो पौधों में निषेचन की प्रक्रिया को परागण कहलाती है। इस परागण की प्रक्रिया को साइंस की भाषा में मेलकोफिली कहते हैं। पहले पूछा जाता था कि पौधों में निषेचन की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, आप तुरंत आंसर देते सर पौधों में निषेचन की प्रक्रिया को परागण कहते हैं। लेकिन भाई अब समय चेंज हो चुका है, प्रश्नों को घुमा फिरा करके थोड़ा सा कठिन बनाया जा रहा है। तो अब क्या है कि परागण का साइंटिफिक नेम पूछ लिया था, तो पौधों में परागण की क्रिया को जो अगर साइंस की भाषा में बात करें तो मेलिकोफिली कहा जाता है, याद रखना है आपको, ठीक है। चलिए video को अभी भी लाइक नहीं किया तो अभी भी लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए video आपको कैसी लग रही है। अगला प्रश्न, ऊर्जा का वह कौन सा स्रोत है जो कम भूमंडलीय तापमान बढ़ाता है, यानी कि जो टेम्परेचर है आपने पृथ्वी का वो सबसे कम इनमें से कौन सा बढ़ाता है? आरआरबी एनटीपीसी मेंस का यह प्रश्न है। देखिए, कोयला, भूतापीय ऊर्जा, प्राकृतिक गैस या फिर पेट्रोलियम। आइए आंसर देखें। प्रश्न का सही आंसर है बी, यानी कि जो भूतापीय ऊर्जा होती है जिसे हम थर्मल एनर्जी कहते हैं, इसके द्वारा बहुत कम गर्मी उत्पन्न की जाती है, यानी भूमंडलीय तापमान जो है बहुत कम बढ़ाया जाता है। बाकी के जो आपको ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं जैसे कोयला हो गया, प्राकृतिक गैस हो गई, पेट्रोलियम हो गया, तो इन सब की वजह से बहुत ज़्यादा जो है ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती है। देखिए, तो ग्लोबल वार्मिंग का सबसे बड़ा कारण कार्बन होता है, तो कार्बन के जितने भी अपरूप होंगे उनकी वजह से क्या होगा, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगी, तापमान बढ़ेगा। ठीक है, तो आपका कोयला जो है वो तो आपका कार्बन का अपरूप होता ही है, आपको पता है सी ओ टू और कार्बन मोनोऑक्साइड निकलती है। ठीक है, प्राकृतिक गैस मीथेन होती है सी एच फोर, इसमें भी को कार्बन का प्रूफ है, और पेट्रोलियम के जलने से कार्बन मोनोऑक्साइड निकलती है, सी ओ निकलती है धुएं में, तो ये भी आपका कार्बन का प्रूफ हो गया। यानी कि इन तीनों की वजह से ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती है। लेकिन भूतापीय ऊर्जा जो आपकी थर्मल एनर्जी होती है इसमें कार्बन का कोई लेना देना नहीं है, तो इसकी वजह से जो है बहुत कम, मतलब कि बिल्कुल ना के बराबर भूत वायुमंडलीय तापमान बढ़ता है। ठीक है, तो यही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ये आपके महत्वपूर्ण प्रश्न थे। ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो सबसे पहले आपको क्या करना है, वीडियो को एक लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आप पहली बार आए हैं। और हमारा टेलीग्राम चैनल है, Success Junction के नाम से आप सर्च करेंगे तो मिल जाएगा आपको टेलीग्राम पर, वहाँ पर जाकर के टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना है। दो दिन बाद आपको इसकी पीडीएफ भी देखने को मिल जाएगी, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिए। बाकी mp PATWARI के फ्री ऑफ कॉस्ट जो भी प्रैक्टिस सेट है वो हम अपलोड कर चुके हैं, उनकी पीडीएफ भी हम अपने टेलीग्राम ग्रुप में डाल चुके हैं। अगर आपने अभी तक नहीं ज्वाइन किया है तो ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा और पीडीएफ वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। कल आपके लिए मैनेजमेंट की वीडियो आने वाली है, याद रखिएगा। तो अगर आप पटवारी की भी तैयारी कर रहे हैं तो उसकी भी फ्री ऑफ कॉस्ट तैयारी यहाँ पर कराई जाएगी। चलिए जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।